हेलो दोस्तों and welcome back to our channel. आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Romantika के बारे में। दोस्तों, यह व्याधि एक communicable disease है, उपसर्गजन्य व्याधियों में आती है और मॉडर्न में हम इसे measles से रिलेट करते हैं। measles एक वायरल इन्फेक्शन है जो कि मोस्टली स्मॉल चिल्ड्रंस में देखा जाता है और इसका जो कॉजेज़ है वो है रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स जो कि कफिंग और स्नीजिंग के वक्त प्रोड्यूस होते हैं। दोस्तों नेक्स्ट हम देखेंगे कि Romantika का निदान क्या है, उसके सामान्य लक्षण क्या हैं, उसका Samprapti chakra व उसके Updrav क्या हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है निदान। उपसर्गजन्य व्याधियों के निदान ही Romantika के भी निदान होते हैं। इसमें मेन है निश्वास मतलब कि इनहेलेशन, क्योंकि Romantika अगर हम मॉडर्न से रिलेट करके देखें तो measles एक रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है और ड्रॉपलेट्स जो इन्फेक्टेड ड्रॉपलेट्स हैं वो इनहेल करने से ही measles होता है। तो दोस्तों Ayurveda में भी यही लिखा हुआ है कि निश्वास Romantika का निदान है। और अगर हम मॉडर्न में देखें तो morbilli virus of paramyxo family is responsible for causing measles. दोस्तों नेक्स्ट हम चलते हैं Romantika के सामान्य लक्षण पर। तो पहला है, इसमें शरीर पर छोटी छोटी पीड़िकाओं की उत्पत्ति हो जाती है, छोटी छोटी फुंसी हो जाती हैं। सेकंड है ज्वर। थर्ड है सर्वांग में दाह की उत्पत्ति, मतलब कि सभी अंगों में जलन उत्पन्न हो जाती है। फोर्थ है अत्यधिक तृष्णा, मतलब कि एक्सेसिव थ्रस्ट। फिफ्थ है कंडू, मतलब कि जलन। सिक्स्थ अरुचि। सेवन्थ प्रतिश्याय, मतलब कि कैटार, पुरानी जुकाम। एट्थ है नेत्र रोग। नाइन्थ है तंद्रा। टेंथ है क्लम। इलेवेंथ अवसाद। ट्वेल्थ अतिसार। थर्टीन शिरशूल, मतलब कि हेडेक। फोर्टीन is रक्त अतिसार। फिफ्टीन is प्रकाश असह्यता, मतलब कि प्रकाश को सहन नहीं कर पाता है। सिक्सटीन है कॉप्लिक स्पॉट। दोस्तों कॉप्लिक स्पॉट ऐसे स्पॉट होते हैं बक्कल कैविटी में जो पाए जाते हैं measles के अर्ली फेजेस में, और ये एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है measles का। दोस्तों इसमें क्या होता है कि वाइट स्पॉट हो जाते हैं छोटे छोटे और उसके अराउंड रेड स्पॉट हो जाते हैं, तो ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है Romantika का। एंड लास्ट इन सेवनटीन है अति दौर्बल्य, मतलब कि दुर्बलता बहुत ज़्यादा आ जाती है। दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे कि Romantika का Samprapti chakra और उसके Updrav क्या हैं। तो दोस्तों चलिए देखते हैं Romantika का Samprapti chakra on the left hand side. तो दोस्तों सबसे पहले ज्वर आता है, उसके बाद सामान्य लक्षण जो हमने बताए वो उत्पन्न होते हैं। उसके बाद तीन चार दिन में मस्तिष्क और कान के पास, उसके बाद पूरे शरीर पर दाने निकलने लगते हैं। पर फिर कुछ दिनों में धीरे धीरे ज्वर और पीड़िकाएँ शांत हो जाती हैं और पंद्रह से बीस दिनों में रोगी स्वस्थ हो जाता है। दोस्तों अब देखते हैं Romantika के Updrav on the right hand side. तो पहला है स्वर यंत्र प्रदाह, मतलब कि जो हियरिंग अपरेटस है उसमें जलन। सेकंड है श्वास प्रणालिका प्रदाह, मतलब कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जलन होती है। थर्ड है नेत्र रोग। फोर्थ है कर्णशूल, मतलब कि ईयर में पेन होगा। फिफ्थ है वृक्क शोथ, मतलब कि किडनी में स्वेलिंग होगी।
सिक्स्थ है कोथ, मतलब इसे हम सड़ान से रिलेट कर सकते हैं, गैंग्रीन से। सेवेंथ है पक्षवध, मतलब कि पैरालिसिस। एट्थ है हृदय अवरोध, मतलब कि हार्ट ब्लॉकेज। नाइन्थ है रक्त स्टीवन, मतलब मुंह से रक्त निकलता है। एंड टेंथ है रक्त अतिसार। तो दोस्तों यह थे Romantika के Updrav. इसी के साथ आपका Romantika टॉपिक खत्म होता है। Thank you so much for watching guys and do like, share and subscribe to our channel.